दोस्तो आज इस वीडियो में आपको बताएंगे How to Reach Codec Canal दोस्तो Codec Canal ही बहुत ही सुन्दर हिल स्टेशन है जो की आपका तमिल नाडू के अंदर हिस्तित है और यहाँ पर बहुत सारी घुमने ही जगाए हैं जो इंग्रूट करती हैं ब्रीजम लेक, बरियन पार्क, पिलर रॉक्स रोट, पाइंट्री फोरिस्ट, लेक साइट्स स्लाइक्लिंग, बियर शोला फॉल, सिल्वर कैस्केट फॉल तो दोस्तो यह भूत सुन्दर जगा हैं और इस वीडियो में हम बताएंगे How to Reach Codec Canal तो दोस्तो कोड़ी कनाल को डिस्टन से बैंगलोर से 8 घंटे लगते हैं बाइरूट और ट्रेन से पोश्टर में आपको 9 घंटे लगते हैं पूने से 21 घंटे का डिस्टेंस है बाय रूट न्यू दिली से 42 घंटे तो नई दिली से तो आप बाय रूट जाए नी सकते हैं चिन्नाई से कोडी कनाल का 9 घंटे का डिस्टेंस है मुंबई से 23 घंटे का हैदराबाद तो कोडी कनाल 15 घंटे का डिस्टेंस है और by air आपका New Delhi से Kodi Canal लगता है 7 गंटे और Hyderabad से Kodi Canal लगता है 6 गंटे और Kodi Canal का अपना कोई एरपोर्ट नहीं है दोस्तो तो पहले हम बताएंगे how to reach Kodi Canal by road तो दोस्तो रूट से आप जा सकते हैं जैसे कि मैंने इस slide में बता है पहले वाली बैंगलूर से distance 8 km का है और चिन्नई से 9 km का distance है दोस्तो तो आप क्या कर सकते हैं आपनी private car ले सकते हैं ग्या रुपे के हिसाब से वो आपसे पर km का फेर चाच करेगी और वो आपको वहाँ तक पुचा देगी और 8 गंटे का रास्ता है तो काफी अराम से आप पूच जाएंगे आपका जो खर्चा आएगा कम स्वें चार से पाच या रुपे का आपका बाई रूट चिन्नई और बैंगलूर से वहाँ पर पूचने का आएगा तो आप कैप कर सकते हैं प्राइविट कार कर सकते हैं और आपकी बसे चलती है वह वह बसे जो आपकी चैन्नई और बैंगलूर से Kodai किसी ध़र चलती है तो वहाँ से आप वह भी ले सकते हैं दोस्तों दूसरा वे है बाए train तो कोड़ कामल के सबसे नेरेस रेलवे स्टेशन जो है आपका वो कोडी कनाल से 80 km की दूरी में इस तते है जो city के अंदर है दोस्तो तो आपको nearest railway station पर उतरना पड़ेगा which is कोड़े रोड railway station उसके बाद वहाँ से cab करनी पड़ेगी और बसेस भी चलती है private busics जो आपको वहाँ तक पुचा देंगी दोस्तो तो second way आपका कोडी कनाल पोचने का by train train से आपको उतरना है आपका जो nearest railway station है वहाँ पर जो की 80 km की दूरी पर है nearest railway station है इसका कोड़े रोड railway station और वहाँ से आपको अगिन कैप पकड़नी है तीसरा way आप air से जाए by plane अगर आप plane से जाते हैं तो आपको पता होना चाहिए कोडी कनाल जो हिल सेशन है उसका अपना कोई एरपोर्ट नहीं है तो ट्रिची जो एरपोर्ट है ट्रिची सिटी के अंदर एक एरपोर्ट है जो आपका 150 km की दूरी पर सित है मधुरही में जो एरपोर्ट है वो 120 km की दूरी पर है कोईमबुटूर का एरपोर्ट 175 की km की दूरी पर है तो हारली दोस्तो 20-30 km का डिफरेंस है तो आप जब एर की टिकट बुक करवाएं तो आप चेक कर लेना की आपको ट्रिची की सस्ती पर दिया या मधुरही की या कोईमबुटूर की वहाँ तक कि आपको अगेन टिकट करवानी पड़ेगी और बाइ एर आपको 7-8 घंट लगेंगे दिल्ली और मुंबई से अगर आप कोडी कनाल जा रहे है तो और दोस्तों वहाँ पर पोचके आपको एरपोर्ट पर पोचके अगेन आपको कैप करनी पड़ेगी जो आपको कोडी कनाल हेल स्टेशन पर लेके जाएगा दोस्तों तो वहाँ तक अगेन जाने में आपको कम से हम 120 और 175 किलोमेटर का जो डिस्सेंस है जैसे अलगलग सिटी के हिसाब से उसके हिसाब से आपको 304 घंटे वहाँ पर अगेन पोचने में लग जाएंगे दोस्तों तो दोस्तों ये था आपका कोडी कनाल पोचने का काफी सारी ट्रेंस है जो वहाँ पर जाती हैं सबसे फेमस ट्रेंस जो आप जैसे इसके मेंशन हैं मैंने मेंशन किया है टुटी कॉरिन एक्स्प्रिस तिरीवन ध्रम एक्स्प्रिस तो काफी सारी ट्रेंस है जो वहाँ त तो हिमाचरा प्रदेश उत्तर अखंड में चले आते हैं हिल्स्टेशन में पर साउथ में ये काफी प्रॉमिनेट हिल्स्टेशन है आपका अगर आप यहां जाना चाहते हैं तो यही तीन वे हैं आपके पोश्टने के दोस्तों दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई यो तो हमारे चैनल को प्रीज सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद